वेल्कम प्रेंट्स टू बेटोर क्लास्जेस हम एचा सी जी डी ग्रूब डी 2018 की प्रपेशन करवा रहे हैं यहां पर और आज हम मैप्स के कुछ वीडियोस सीखेंगे वीडियोस मत्री सवाल सीखेंगे पहला स्वाल हमें एक छहात्र अपने खर से caf और अगले दिन उसी समय हमें पार गया शेयलत अजात चีह मिनुटे सो फहले है तो सबसे पहले हम इसमें माल लेंगे कि जो घर और उसके स्कूल का दूरी वह एक्स है तो इसका समय कितना लगेगा पहले बार में एक्स बटा पांच बटा दो अब अगली वार में यह एक्स है इसके स्कूइड कितना बढ़ गया है तो पांस से ही दो बटा दो प्लस एक बढ़ेगा है ना दिखा हुआ गटी एक बढ़ गया है एक बढ़ गया तो कितना जाएगा यह साथ बढ़ता तो अब एक चीजा ध्यान दिखें मालनी जुसको कु माल दो मिनेट पहले पहुंच जाता था अब बाद में पहुंच यह जो दूजिए जो समय का डिफरेंस है पहले का और बाद का तो बाद के समय लगता तो दोनों को घटा देंगे तो हमार एंसर आ जाएगा तो इन दोनों को हम घटा के बराबर कितना रखता था फैले शे मिनट बारा मिनट को में घंटा है वदलना पड़ेगा तो बारा बटा 5 हो जाएगा और नीचे आपको हो जाएगा 2x by 7 एक बटा 5 यहां सौल्व करिएगा तो आपका एकस बराबर आएगा साथ बटा चार ठीक है और एंसर आएगा बटा नसमा ऐसे लाना है यह एक सही तीन बटा चार इस तरिके से इसको हम लोग सौल कर सेके ठीक है दोस प्राइएशन करना पड़ीगे तो गुने दो आएगा गुने दो ऑप निकालते आप उसी तरीके से यह उसको एखाजार आठ लेखिए जो से काटि कितना आएगा आपका फांसो चार फिर दो से काटिएगा क्टा आएगा अगर दो पाँच दो इस तरीके सॉल्ल करते ही तो लांस्ट किया ही अक्वाज़ जाएगा अब देखिए इस वर्क कैसे बनता है कोई भी दो नमबर अगर गुना कि उसको वर्क बोलते हैं तो दो है दो है तीन तीन है एक ही साथ है तो एक साथ से अगर हमें उसको भाग कर द थ्वस्तू की लागत 20% और 25% की दो अनुक्रमिक कटवती के बाद रुपीस पी आती है थ्वस्तू का मूल सबसे पहले हम क्या देगे एक चीज़ या देगीगा जैसे कि बोला 20% कम हो रहे किसी चीज का तो माली ये एक्स ही है उसका मूल दाम एक्स तो 20% कम वहा तो कितना करेंगे 20% 100 नृटन निकाल के पहले इस 20 को एक से खटाएंगे घटाएंगे 150 us is किटना 65 वटा 100 फीटके सा हो आप तो किसी तरीके से प्छेटर करने है चिक है इसी तरह मान लेते हैं मूल हमारह एक्स सो पहले इसके बराबर किया जाएगा हमारा पी ठीक है यह काटिया आप यहां से यह कटेगा बीस से पांच बार में यह वीज से चार बार में यह 25 से इस तरीके से चार चार गया एक्स बराबर आपका आजाएगा फाइव फी बाई ठीक है इस तरह का सलूशन हो जाएगा फाइव फी फाइव फी ठीक है दोस्तों अब हम बढ़ेंगे अपने अगले सवाल के तरह अगला सवाल है सोला आदमी में 14 गंते काम करें किसी कारी को 12 दिन में पूरा कर सकते हैं 28 आधाइस आदमी कि कितने 28 आदमी दिन में 12 गंटा काम करके उस कारी को कितने दिन में पूरा करेंगे तो इन सवाल क bounty Benne bisa जरी अरी दिए क्या-क्या को आदमी है घंटा है और दिन है पहले हमारे आदमी कितने थे 16 घंटा कितना था 14 और 3 था 12 अब आदमी कितने होगे 28 गंटा कितना बन गया 12 निकालना है इसको हमें क्या क्या करेंगे अगर माल लीजिए कोई काम करने में आदमी अगर बढ़ रहा है तो दिन क्या होगा घटेगा तो दिन क्या उसका उल्टा चलेगा उसी तरह अगर आदमी बढ़ रहा है दिन भी घटेगा अब जो सीधा लीजिए 16 बढ़ अचा होगा बराबर क्या करेंगे जो एक तरफ है उसी तरफ ही इसका और उपकर सी नीचे मालदे इसका अलिजीए तो हम लोग बारा बटा चौजा लिखे और माल्दी जी दिन लग रहा हो गया ति यहां हो जाएगा एक्स बटा बारा ठीक है यह बारा बारा कड़ गया यह 14 से 28 बार में कड़ी आएगा यह 2 से 16 बार में गया आठ दिन तो कितना दिने काम खत्म कर पाएगा आठ दिन इस तर प्रतेग आँ पर एक रूपे वसील हूए तो उसे 50% का लाब हो व्यारम में आँ कीमत कितनी थी सबसे पहले हम मान लेते हैं कि आँ कीमत प्रागर कीमत एक्स एक्स तो जब तो वह 25% लाब कर रहा है तो तो आम की विए कितनी हुँ जाएगी चिक है सबसे पहले हम निकाले कितना होगा तो कितना किमत हो जाएगा एक्स प्लस 25 परसेंट ऑफ एक्स यह इसका फाइदा होगा नया दान निकल गया इसका ठीक है इतना उसको फाइदा हो रहा तो यह जोड़िएगा कि आपका आ जाएगा 125 बटा 100 एक्स और इसको में लिख सकते हैं 1.25 एक्स ठीक है यह आपाएगा अब क्या बोला है कि अगर वो प्रतेक आमों के दाम को एक रुपए बढ़ा दोता है ठीक है यह जो एक्स हमारा यह प्रतेक आम का है तो 1.25 एक्स का दाम था तो इसको बढ़ती कितना हो जाएगा kide बढ़ रहा है उसकों फाइडा कितना हो रहा है pięल एक्स था अब फाईडा निकालेगे मियाज ठीक है तो अथिक है तो आएगा एगा एक्स याज्याकां पॉइगा 5ос यह हमारा हो गया ठीक है अभी इसको वन बरावर हमको क्या रिख सेकते हैं एक कट कि इतना आएगा 0.25 एक तो इसको लिख सकते हैं 25 बटा 100 एक्स एक्स बरावर क्या हो जागे उन के बरावर है न तो 100 बटा 25 अगला सवाल है लोहे लोहे से बने एक थोस लोहे से बने थोस सम प्रिज्न में 5 cm, 10 cm, 13 cm अनुप्रास्त काट है जिसकी उचाई 10 cm है यदि लोहे का एक घन सेंटीमेटर का वजन 7 ग्राम है तो प्रिज्न का वजन कितना होगा यह हमें बटाना है दोस्तों कि यह कोश्चन बहुत ही आसान है इसमें करना करेगी है मैं बटाता हूँ है हमें क्या करना पड़ेगा इन तीनों से दिगें क्या दिया हुए लोहे के बने थोस प्रिज्न में 5 cm, 10 cm, 13 cm भुजाय का त्रिभुज अनुप्रास्त काट है ठीक है तो प्रिस्म का वॉल्यूम निकालने का एक फॉर्मुला है दोस्तों जो मैं आपको बताने वाला दो प्लीज इसे याद रखिए अच्छे से क्या होता है ठीक है और मैं चाहता हूं कि इस वीडियो का पॉस्ट करके आप पहले खुछ से सॉल्व करने हैं अगर आप खुछ से एंजर भी बताया है ठीक है यह बहुत ही फाइदेमंद रहेगा आप लोगों के लिए तो चलिए अब इसे हम सॉल्व करते हैं कि क्या होगा इसका फॉर्मूला ठीक है तो जो भी ऐसे त्रिभूजाकार प्रिस्म होता है उसका जो फॉर्मूला होता है वाल्यूम का वो होत होता है कि इए इन टु हाइट ठीक है मतलब जो इसका बें अश्का च。ख हुआते हैं इन टु हाइट यह हमारा फॉर्मूला हो होता है ठीक है अब बी दूब बी होता है area ठीक है उस area की जो तीनों जो उचाई है उसका area निकालते हैं तो सबसे पहले हमें area निकालना पड़ेगा तो वह area हम लोग कैसे निकालते हैं यह हमें जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है ठीक है तो अब देकि यह तीन भुजाएं हैं तीन भुजाएं क्या आपकी त्रिवुजाकार है तो त्रिवुजाकार के एरिया क्या होता है हमके में क्या पता है रूट ओबर S into S-A into S-B into S-C ठीक है और S क्या होगा यहां पर तीनों भुजा को जोड़के बटा दो तो 5 प्लस दस प्लस तेरा बटार दो करिए कितना आएगा तेरा पांच अठारा दस अठाइस चौदा उसको रूट में हम निकालेंगे पहले कि चौदा चौदा मैनस ए तो एक कितना हो गया पांच हम लोगा तो नौ हो गया ठेक है गुने चौदा माइनस दस कितना हो गया चार चौदा माइनस तेरा कितना हो गया तो इससे हमें निकालना है ठीक है अब इसको हमने कैल्कुलेशन करेंगे हम लोग तो क्या क्या होगा कैल्कुलेट करके देखें चार से एक तो बाहर आ जाएगा दो ठीक है यह नौ से बाहर आ गया त तो चौदा का रूट जो होता है दोस्तों वह था आपका तीन दसम्बलों साथ चार ऐसे ही पूछे तो इसको हम लोग अब इसको गुना करेंगे दो गुने तीन गुने तीन गुने चार तो यह आएगा आपका 22 दसम्बलों चार चार ठीक है तो यह हो गया हमारा एरिया ठीक है अब एरिया में हमें क्या करना है हाइट से गुना करना है बी इंटु एच था तो बी इंटू 24 इंटू 10 तो इसमें 10 गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा 24.4 इस तरीके से इसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे अब देखिए अब सबसे इंपोर्टेंट है इसमें इंपोर्टेंट क्या इसमें कि आप यह हमारा निकल गया इसका वाल्यूम फोईंट वोईंट और इसका घंद निकालते हैं। वल्यूम और घन को बुना करते हैं जोता है घन बराबर क्या होता है वजन वट्र गन देंशों की अधियं को कहते हैं मैं सब्सक्राइब निकाल लिए तो मास अगरा एंट तो मास मारं पूछा किया है कि दो सो चौबिस गुने चार अगर साथ करेंगे तो आपको पहला वाला अंसर है वही आएगा एक पांच साथ जीरो गुने आठ ठीक है पॉइंट आठ तो इस तरीके से सवाल को सॉल करते हैं यह बहुत ही इंपोर्टेंट चीजे दोस्तों आप याद रखिएगा कि एक प् तो हम लोग का वो वजन निकल जाता है ठीक है घन को अगर आएस सो गुना करें तो वजन निकल जाता है माप करिएगा थोड़े हिंदी कि सम्स बताएगे वर्ड है वो थोड़ा प्रॉब्लम में अगर कोशिश कर रहा सा तो सम्झाने के लिए अब अगले साथे तरफ बढ नहुमान को तो अंग्ते सबसे पहле हमें सबसे करें कैसा हम इस इसा सब्सकत्राइगे । ठीक है 750 km प्रती घंटा यदि उसकी गती कितनी बढ़ जाए 1200 मिटर पहले कितना था साड़े साथ सो आया साड़े साथ सो में अगा 2800 एड़ कर देंगे हम लोग 625 नहीं 750 है अगर हम लोग 9000 करेंगे समय निकल जाएगा नौ घंटे हमारा समय हो गया ठीक है अब अगला सवाल है संख्यायों का और सबसे पर देखिए अगर यह और नंबर है और यह और यह और नंबर है एक तीन करें तो पहरा 25 और नंबर है इसका जो सम्स होगा वो कितरा होगा हमें यह निकालना है ठीक है तो उसका सम होता है दोस्तों होता है एन स्क्वाइर ठीक है एन स्क्वाइर जो होगा वो क्या हो जाएगा पचीस का स्क्वाइर आए यहां पर यहां पर यहां पर रखकर पक्षीस शंख्यां तक यह लगवववववव उच्वाइब जाएगा जोडने के लिए इतना नंबर हों पर स्क्वाइर कर दें लेकिन याद रखिएगा शारा जब विशम नंबर हो तब एक तीन पांस अब च्वाइर नहीं जा करने का भी बहुत असान तरीका है जो और एक और नंबर इसके साथ जोड़ दिए दो प्लस एक इतना हो गया तीन जोड़ दी तो दो गुने तिन कितना हो इच है शेषो पचीस चुछ चीक कभी भी पचीस से पचीस होना करना ऐसा है अब आसाथ क्या होता है पूरे संध्या आगा बटा कितना नंबर है शेषो पचीस बटा पचीस करेंगे कितना आगया पचीस फिर से हैं तो हमारा एंसर कितना हो गया पचीस ठीक है इस तरीके से यह सवाल भी सॉल्ट हो गया अब बढ़ते हैं आगे अब इसका मान निकालना है सबसे पहले हम पूर गींगे 441 देखें और यहां पर 6030 बाहर आ जाएंगे तो इसको नुब्लिक सकते हैं कितना 0.021 पॉइंट देखेंगे यह वन बिठा दी पॉइंट के जागा पर चीतना जीरो है तो पॉइंट इतना नंबर हो जाएगा दो नंबर है यह तो एक जीरो में अगला सवाल यह थोड़ा स है कि एक स्वाल में क्या बताया गया है तालिक अध्यान करके प्रस्तों का उत्तर दीजें तो बोला बुद्धी लब्दी प्रात्तां कि इतना से इतना है चाह्त इतने चाहत्र उसमें से सब्सक्राइब करने वाले चात्रों की संख्या कितनी है जो एक सो चालिस नंबर प्राप्त किया है कि इससे देखेगा इसका कि इसका सही क्यों नहीं हो सकता क्यों कि ये सिर्फ इसे क्या दिये हुआ है कि एक सो तीस से चालिस के बीश में दो लोग है लेकिन क्या यह दिया हुए कि दो लोग का एक सुचारीस आया है नहीं तो यह ग्यात नहीं कर सकते हैं ठीक अगला है सौ और अधिक बुद्धी लग्दिव अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संचाय कितनी है सौ और सौ सी अधिक सौ से हर और से अधिक कौन कि इस अधिक यह जोड़ें करें कितना आयगा एका वंटिफल्धि ऑ्яться अब्सक्राइख euro ऑ्क्षेण नमब्र सकन प्राप्तिक हमारा सही हो गया है इसी तरीके की सवाल आते हैं दोस्तों तो अगर आपको और ऐसे सवाल देख जो भी GTA कोशिन हिंदी कोशिन देखते रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और दोस्तों प्लीज हर्प करीज थोड़ा भी चैनल बढ़ा करने में शेयर करें तो दोस्तों अगर पर वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक करें कमेंट करें शेयर करे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बता है वह यहां के बढ़ाई कर सकते हैं प्लीज बेल आइकन बटन ज़रूर दबाईएगा जैसे बेल आइकन बटन दबाएंगे तो हम प्रीडियो जैसे ही पोस्ट करेंगे आप तक हर बार बहुत जाएगा तो थैंक यू पर